Hey guys welcome back to Shraddha gallery मैं हूँ श्रद्धा। तो चलिए फ्रेंड्स बहुत ही डिलीशियस टेस्टी हेल्दी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
हे गाइस चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को एंड तक देख लीजिए। इतना सिंपल तरीका किसी ने आपको बताया नहीं होगा। और जो रेसिपी बनने वाली है तो वो तो ऑल ओवर इंडिया की फ़ेमस रेसिपी है भाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आधा लीटर दूध है ना, उसको अच्छे से आपको बॉईल करना है। उसमें दो चम्मच भर कर, चम्मच बड़ा है मेरा ये तो हम ना मलाई डालेंगे। मलाई से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। शुगर ऐड कर दीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने आधा कटोरी इसमें शुगर डाला है। अभी बहुत ही बढ़िया तरीके से हम इसको पकाएँगे। तो देखिए एक से दो मिनट हो गए हैं, अच्छे से पक गया है। तो चलिए अभी यहाँ पर थोड़ा मिल्की फ्लेवर के लिए ना एक से दो चम्मच हम यहाँ पर मिल्क पाउडर डालेंगे। इससे क्या है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है जो भी हम रेसिपी बनाएँगे। तो इसको भी अच्छे से हमको मिक्स करना है। तो इधर दूध को मैंने दूसरे गैस पे रख दिया है। अभी हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो आधा कटोरी दूध लिया है, उसमें एक चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे और दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पर कोको पाउडर डाला है। कोको पाउडर डालने से क्या है, चॉकलेट फ्लेवर आएगा हमारी रेसिपी में और कलर बहुत अच्छा आएगा, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है कोको पाउडर डालने से। तो चलिए बहुत ही बढ़िया तरीके से मिक्स कर लिया है और साइड के गैस पर जो दूध रखी थी वो भी बहुत अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। तो देखिए दूध को बहुत अच्छी तरह से बॉईल कर दिया है, थोड़ा कम हो गया है दूध, तो दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने कॉर्नफ्लोर और कोको पाउडर का ये जो घोल बनाए थे, तो अभी थोड़ा थोड़ा हमको एक हाथ से ये घोल डालना है यहाँ पर और दूसरे हाथ से चलाते हुए पकाना है। ऐसा इसलिए करना है क्योंकि इसमें ना गुठलियाँ नहीं गिरने को होना, इसलिए ये करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए अभी इसको ना हमको कम से कम यानी ये जो सारी प्रोसेस करते करते मुझे सात मिनट तो लग ही गए हैं। बहुत अच्छी तरह से कॉर्नफ्लोर कोको पाउडर को मैंने अच्छे से पकाया है। तो देखिए ये रनी कंसिस्टेंसी में है, इसी कंसिस्टेंसी में ही हमको चाहिए क्योंकि आगे के प्रोसेस में ये बहुत ज़्यादा थिक होने वाला है दूध। तो चलिए अभी इसको साइड में कर देते हैं। इसको ना आपको दो तीन बार बहुत ही बढ़िया तरीके से इस तरह से बॉईल कर कर ही पकाना है। तो देखिए इसका कलर भी बहुत ही परफेक्ट आया है। चलिए इसको अभी बहुत अच्छी तरह से आपको ठंडा करना है और ठंडा कर कर इसको ना एक आप बॉल में निकाल लीजिए। तो देखिए इस तरह से हमको ठंडा कर कर एक बॉल में निकाल लेना है। आप ना इसको डायरेक्ट मिक्सी के जो बड़ा जार रहता है उसमें भी आप निकाल सकते हैं, क्योंकि आगे हमको इसको पीसना है। तो मैं जो ब्लेंडर है उससे ना बहुत ही बढ़िया तरीके से कम से कम एक से दो मिनट अच्छे से यहाँ पर मिक्स करूँगी। इससे क्या होता है, जो हम रेसिपी बनाएंगे बहुत ही mouth melting soft smooth recipe बन जाएगी। तो चलिए दो मिनट हो गए हैं। देखिए थोड़ा रुक रुक के ही मैं अच्छे से ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। आप मिक्सी के जार में भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो चलिए ये हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको फॉइल पेपर से ना बहुत ही टाइटली एकदम से ऐसे अच्छे से इसको पैक करेंगे और कम से कम तीन या चार घंटा मैं इसको फ्रिज में रखूँगी। तो देखिए चार घंटा हो गया है। तो हमारी जो आइसक्रीम है अच्छे से सेट हो गई है। सेट हो गई है पर ये खाने लायक अभी रेडी नहीं है। एक प्रोसेस है वो करना बाकी है। उसके बाद में अगर ये प्रोसेस करना ज़रूरी है क्योंकि तभी तो हमारी जो आइसक्रीम है ना बहुत ही सुपर सॉफ्ट डिलीशियस बनेगी, तो ये करना ज़रूरी है। सबसे पहले तो ये जो आइसक्रीम है ना जमी है तो इसको थोड़ा हम लूज़ करेंगे क्योंकि इसको ना फिर से हमको ग्राइंड करना है। तो आप मिक्सी के जार में भी ग्राइंड कर सकते हैं। अब मेरे पास ये ब्लेंडर है तो इसी से मैं ना थोड़ा रुक रुक कर आपको अच्छे तरीके तरीके से इसको ब्लेंड करना है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से ये ब्लेंड हो जाता है। तो देखिए मैंने कम से कम एक मिनट अच्छे से इसको ब्लेंडर की हेल्प से बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अभी परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट स्मूथ ये हमारा यानी जो आइसक्रीम का बैटर है ये बन गया है। तो चलिए अभी इसको सेट करते हैं। चलिए भाई अभी आइसक्रीम जमाते हैं। तो आइसक्रीम जमाने के लिए मैं इस तरह से कंटेनर यूज़ करती हूँ। तो इसमें हमको ये सब कुछ जो बैटर है ये डाल देना है। बहुत अच्छी तरह से टैप कर दीजिए और जो फॉइल पेपर है तो हमको अभी टाइटली अच्छे से इसको एकदम से कवर कर दीजिए बहुत अच्छी तरह से और ढक्कन लगा कर अच्छे से हमको अभी रात भर इस आइसक्रीम को जमाने के लिए फ्रीज़र में रखना है। रात भर आइसक्रीम अच्छे से सेट हो जाती है, यानी ओवरनाइट के लिए रख दीजिए। तो देखिए क्या आइसक्रीम जमी है वही, इतनी सुपर सॉफ्ट डिलीशियस ये आइसक्रीम बनी है कि अब मैं क्या बताऊँ। जब आप इसको बनाएंगे, टेस्ट करेंगे तभी आपको पता चलेगा। और इतनी सुपर सॉफ्ट बनी है, कोई कह नहीं सकता कि इसको हमने कोको पाउडर से बनाए हैं। एकदम से इसका फ्लेवर ना चॉकलेट फ्लेवर जैसे ही आया है। तो लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी चॉकलेट आइसक्रीम जो मुंह में जाते ही घुल जाएंगी। इस तरह से ये चॉकलेट आइसक्रीम बनाई हूँ और वो भी हमने कोको पाउडर से बनाए हैं। किसी को पता बिल्कुल नहीं चलेगा क्योंकि इसका फ्लेवर एकदम से चॉकलेट फ्लेवर ही आया है। तो आज की रेसिपी अगर बच्चों को, आपके बच्चों को अच्छी लगी है तो भर भर कर लाइक कर दीजिए और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.